हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है एल जी सी आर टी एक चौदह इंची चैसिस। तो ये चैसिस का जो प्रॉब्लम है, ये ये पीसीबी का जो जो main main supply voltage all voltage up down कर रहा है, ठीक है। और दोस्तों इसका फिलामेंट जल रहा है और लाइट भी नहीं आ रहा है और सेट ऑन नहीं हो रहा है, इस तरह प्रॉब्लम देखा जाता है। लेकिन दोस्तों इसका फिलामेंट सप्लाई भी अप डाउन कर रहा है, ठीक है। तो ठीक है, ये पीसीबी को एक बार अच्छा करके देख लीजिए, आपको देखने की कोशिश करता हूँ, आप देख सकते हो ये S T R power supply है, ठीक है। और इसका जो S T R number W six seven five four F, ठीक है, इसका ये एस टी आर है। और ये पावर सेक्शन पर एक रिले यूज़ है, ठीक है। ये रिले से इसका वोल्टेज आउटपुट होता है। और दोस्तों इसका जो वर्टिकल आईसी सेवन eight zero four five का वर्टिकल आईसी है, ठीक है। और दोस्तों ये इसका साउंड आईसी है और ये आउटपुट ट्रांजिस्टर अलग हीट सिंक यूज़ किया है इस पर। तो दोस्तों इसका ई एस टी नंबर आप खुद एक बार देख लीजिए, ठीक है। इसका E S T number zero two one zero E, ठीक है। और उसका नीचे एक नंबर है, आप देख सकते हो, double eight two six double zero three one nine A, ठीक है। और ये पीसीबी का बेस बोर्ड आप एक बार देख लीजिए, ये ट्रांजिस्टर बेस बोर्ड है और ये बेस बोर्ड पर नाइन ट्रांजिस्टर यूज़ किया है, ठीक है। और ये बिग नेक वाला बेस है। मैं मेरा शॉप पर ये पीसीबी को मैं रिपेयर करूँगा और आप देख सकते हो मैं मॉनिटर ट्यूब पर कनेक्शन करके ही रखा है और सेट पर लाइन दे के ऑडियो वीडियो सब कुछ मैं कनेक्शन दे के रखा है और आपको एक बार सप्लाई दे के दिखाऊँगा। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम कैसे रिपेयर किया जाता है ये आपको दिखाऊंगा, आसानी आसान ट्रिक आपको दिखाऊंगा। और दोस्तों इसका वोल्टेज फर्स्ट आपको दिखाऊंगा ये कौन कौन सेक्शन voltage up-down कर रहा है और इस तरह प्रॉब्लम कैसे रिपेयर किया जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा पीसीबी को मैं सेट कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली पीसीबी को मैं सेट किया है, इसका हॉरिजॉन्टल कनेक्शन, वर्टिकल कनेक्शन, ये कनेक्शन मैं सब कुछ दे दिया, ऑडियो वीडियो सिग्नल इनपुट कर दिया और इसका पिक्चर ट्यूब का साथ मैं कनेक्शन कर दिया, ठीक है। और एक बार सप्लाई दे देता हूँ, सप्लाई दे के मैं अब एक बार आपको दिखाता हूँ। मैं सीरीज लाइन से ही सप्लाई दे दिया और इसका इंडिकेटर देखिए जल गया। तो दोस्तों देखिए इंडिकेटर भी अप डाउन कर रहा है, ठीक है। तो इंडिकेटर स्टॉप हो गया और ठीक है, मैं एक बार वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। मैं मीटर को 200 डीसी रेंज पर सिलेक्ट किया है, ठीक है। तो फर्स्ट इसका ई एस टी सप्लाई एक बार चेक करना पड़ेगा कि ये जो ई एस टी सप्लाई होता है, ये E S T supply E S T पर कितना वोल्टेज आता है, एक बार देख लेता हूँ। ये ई एस टी सप्लाई का पिन है और इस पर वोल्टेज देखिए One hundred twenty five, twenty six, twenty three, twenty, देखिए वन हंड्रेड, ये देखिए E S T supply up down कर रहा है, ठीक है। तो ये एक फर्स्ट सिम्टम है, ये ई एस टी सप्लाई है और यहाँ से सप्लाई आउटपुट होता है। आपको दिखाता हूँ, ये पिन पर वोल्टेज दोस्तों देखिए अप डाउन कर रहा है, ये नंबर वन सिम्टम। और उसका बाद आपको जो देखूँगा ये ई एस टी से दोस्तों देखिए ये जो ब्लैक वाला लाइन है, ये लाइन से 180 वोल्ट आउटपुट होता है, ये डायोड है, ठीक है। ये डायोड के बाद ये जो लाइन देखा जाता है, ये जो लाइन, ये लाइन से ये पर एक पॉइंट है और ये पॉइंट से बेस बोर्ड पर 180 वोल्ट जाता है। तो दोस्तों ये 180 Volt line एक बार चेक कर लेता हूँ, ये 180 Volt line है और इस पर दोस्तों देखिए 115 वोल्ट, वन, 215 वोल्ट, ये देखिए इस तरह अप डाउन कर रहा है। लगता है कि ई एस टी ऑन हो जाता है, ऑन होने के बाद वो साथ साथ स्टॉप हो जाता है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ इस तरह होता है। दोस्तों आप देख सकते हो 117 वोल्ट से 200, देखिए 200 का ऊपर वोल्टेज हो जाता है, ये 180 Volt line है। और उसका बाद जो देखना पड़ेगा, ये एक रेगुलेटर आईसी है, ये रेगुलेटर से अलग-अलग वोल्टेज आउटपुट होता है। ये जो कॉइल, ये लाइन पर 5 वोल्ट आउटपुट होता है, ये लाइन एक बार देख लीजिए। यहाँ पर दोस्तों देखिए 5 volt, 4 volt, 6 volt, 3 volt up down कर रहा है। तो क्या प्रॉब्लम है? तो कुछ भी पार्ट्स, पार्ट्स तो प्रॉब्लम ज़रूर है। एक्चुअली इस तरह पार्ट्स कैसे आइडेंटिफाई करें कौन सेक्शन का फॉल्ट है। तो दोस्तों ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, मैं आपको कोशिश करूँगा ये प्रॉब्लम रिपेयर करके दिखाने के लिए। तो दोस्तों ट्यूनर पर एक 5 वोल्ट होना चाहिए, ये ट्यूनर का 5 वोल्ट पॉइंट है और यहाँ पर वोल्टेज देखिए 5 volt, 4 volt, 5 volt, 6 volt up down कर रहा है। एक्चुअली दोस्तों ये जो 5 वोल्ट एक्चुअली ये रेगुलेटर आईसी से जाता है, ठीक है, ये रेगुलेटर आईसी से जाता है। और ये रेगुलेटर का ये नीचे वाला पिन पर वोल्टेज आप देख सकते हो, ये 6 वोल्ट और 5 वोल्ट का पास अप डाउन कर रहा है। और उसके बाद ये ग्राउंड है और उसके बाद ये जो पिन है, ये पिन पर, ये पिन पर वोल्टेज देखिए सभी अप डाउन कर रहा है। तो दोस्तों एक बार साउंड सप्लाई देख लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों ये साउंड आईसी है और साउंड आईसी का जो सप्लाई पिन एक बार देख लेता हूँ, यहाँ पर कुछ भी वोल्टेज नहीं है। तो तो दोस्तों अब थोड़ा सा रुकिए, एक्चुअली साउंड सप्लाई जो पिन होता है एक बार देख लेता हूँ। आप मीटर पर फॉलो कीजिए। तो दोस्तों अभी इस टाइम साउंड सप्लाई सिक्स सेवन वोल्ट है, ये भी अप डाउन कर रहा है, ठीक है, आप देख सकते हो। और आप एक बार फिलामेंट देख लीजिए, आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। फिलामेंट हल्का सा जल रहा है, बहुत हल्का सा, कैमरा में नहीं दिखा जाता है तभी मैं देख लेता हूँ, आप अच्छा करके देखेगा तो देख सकते हो। ये जो फिलामेंट देखिए, फिलामेंट भी अप डाउन कर रहा है। तो इसी प्रॉब्लम के लिए फास्ट या आईसी भी प्रॉब्लम हो सकता है और आईसी का सप्लाई एक बार आपको चेक करके देखना पड़ेगा, क्योंकि फास्ट जो मेन सप्लाई आपको चेक करना पड़ेगा कि यहाँ से जो फाइव वोल्ट जाता है, ठीक है, ये ट्यूनर पर जाता है, ठीक है, ये ट्यूनर का ये पिन पर जाता है फाइव वोल्ट। और ये लाइन ट्रैक करेगा तो आपको नॉर्मल सा इसका सप्लाई पिन आइडेंटिफाई कर सकते हो। और आपका पास ये आईसी का डाटा शीट है तो आप आसानी से उसका सप्लाई पिन आप चेक कर सकते हो। तो मेरा पास डाटा शीट अभी नहीं है, तब भी मैं ये जो सप्लाई लाइन एक बार चेक करके देख लेता हूँ, ये लाइन का कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो ये जो लाइन जाता है, ये जो फाइव Volt line, ये से आप अच्छा करके ट्रैक करेगा तो यहाँ पर फाइव वोल्ट देखने को मिलता है, ठीक है। और ये जो लाइन जाता है ये डायरेक्ट रेगुलेटर पर जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर फाइव वोल्ट मौजूद है, ठीक है। और ये जो लाइन ये रेगुलेटर पर जाता है, ये रेगुलेटर से आता है ये सप्लाई, आपको फर्स्ट दिखाया। और ये लाइन से, ये जो सप्लाई लाइन, ये लाइन से एक सप्लाई देखिए यहाँ पर एक कॉयल है, ठीक है, यहाँ पर फाइव वोल्ट आना चाहिए, आप देख सकते हो यहाँ पर ओनली टू वोल्ट है, टू थ्री वोल्ट है, ये भी अप डाउन कर रहा है। तो ठीक है, बाद में वो लाइन को देखूंगा। और उसके बाद ये जो नीचे जो लाइन, ये देखिए यहाँ से एक रेजिस्टेंस है, ये मैं बाद में देखूंगा। और यहाँ पर एक कॉयल है, ये एक सप्लाई लाइन है, तो इधर फाइव वोल्ट होना चाहिए दोस्तों, इधर फाइव वोल्ट है तो इधर भी होना चाहिए क्योंकि ये कॉयल है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सप्लाई है। और दोस्तों देखिए ये बीच में एक रेजिस्टेंस है और ये आईसी के पास फाइव वोल्ट ये जाता है। तो लगता है ये दो सप्लाई लाइन तो पता चल गया। और दोस्तों यह से एक जम्पर है और इधर भी एक फाइव वोल्ट सप्लाई है, तो ठीक है। तो ये जो फाइव वोल्ट का सप्लाई लाइन देखिए यहाँ पर फाइव वोल्ट मौजूद है और इधर देखिए फाइव वोल्ट आना चाहिए लेकिन फाइव वोल्ट नहीं है। तो क्या लगता है, एक बार सेट को मैं स्टॉप कर देता हूँ।
तो सेट को स्टॉप कर दिया और मैं एक हाथ से कैमरा करता हूँ और एक हाथ से आपको काम करके दिखाता हूँ। तो ये जो कॉयल है, ठीक है, और यहाँ पर तो दोस्तों आप देख सकते हो, लगता है कि कॉयल का टांग टूट गया, ठीक है, ये जो कॉयल का टांग टूट गया है। तो ठीक है, ये को ये जगह को मैं अच्छा करके क्लीन करता हूँ। लाइन टूट गया है, ठीक है, मैं उल्टा करके एक बार देख लेता हूँ। मैं सप्लाई तो स्टॉप कर दिया है। तो दोस्तों अब देखिए, ये देखिए, एक कॉयल का टंग टूट गया है। और यहाँ पर ये कॉयल है, ये ग्रीन वाला ये कॉयल है, ठीक है। और आप देख सकते हैं नीचे ये जो ग्रीन वाला, ये जो सब कुछ जो ग्रीन वाला आप देख रहे हो, ये कॉयल है, ये रेजिस्टेंस नहीं है। तो ये जो कॉयल का टंग टूट गया, तो ठीक है, ये कॉयल को एक बार चेक करूँगा और अच्छा करके साफ करके एक बार लगाऊंगा और कॉयल काट जाएगा तो मैं ये पोजीशन पर जंपर भी काट सकता हूँ, 2.2 ओम्स रेजिस्टेंस भी यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो ठीक है, मैं एक बार देख लेता हूँ। तो दोस्तों फाइनली ये जो कॉयल, ये कॉयल ओके है और इसका टंग टूट गया था, इसलिए ये कॉयल को मैं थोड़ा सा साफ करके इस पर ही कनेक्शन कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हो और इसका पोजीशन नंबर भी आप देख सकते हो, L two one three, two hundred thirteen, ठीक है। ये कॉयल का पोजीशन नंबर है, ठीक है, एल टू वन थ्री, ठीक है। आपको क्लियर करके दिखाता हूँ, आप अच्छा करके देख लीजिए, ये कॉयल का पोजीशन नंबर है, ठीक है। तो ठीक है, मैं उल्टा काट लेता हूँ पीसीबी को, देख लेगा क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। आप लास्ट तक देखिए। तो मैं इसको मैं कनेक्शन कर दिया, ये कॉयल को, ये कॉयल को कनेक्शन कर दिया। और ये लाइन एक बार अच्छा करके देख लीजिए, ये यहाँ पर एक कैपेसिटर है, क्योंकि मेन मेन सप्लाई लाइन पर लाइन फिल्टर करने के लिए कैपेसिटर यूज़ होता है। और ये जो लाइन आप अच्छा करके देख लीजिए, ये जो लाइन देखिए, ये आईसी का एक पिन पर चला गया है, क्योंकि ये आईसी का एक सप्लाई पिन है। तो दोस्तों ये सप्लाई पिन कौन सा पिन है आप पता कर सकते हो, आपको बता देता हूँ। ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट एक नंबर पिन का पॉइंट है। तो इधर से 1 2 3 आप गिनती करेगा तो गिनती करने के बाद इधर से आपको गिनती करना पड़ेगा, ठीक है। इधर से 1 2 3 4 इस तरह गिनती करना पड़ेगा और इधर से ये जो लाइन जाता है ये पिन नंबर होता है। तो ये आप खुद एक बार गिनती कर लीजिए, आपको लाइन दिखा दिया है। और ठीक है, एक बार सप्लाई दे देता हूँ। मीटर को मैं two hundred D C, sorry six hundred D C range पर सिलेक्ट किया, तो ठीक है, कोई बात नहीं, एक बार सप्लाई दे देता हूँ।
तो दोस्तों मैं सप्लाई दे दिया और इसका इंडिकेटर स्टार्टिंग में अप डाउन कर रहा है, पहले बार देखा है और ठीक है मैं देख लेता हूँ। देखिए ये सेम सिम्टम है कि फास्ट जो आपको दिखाया स्टैंड बाई ऑन होने के बाद एक्चुअली इसका इंडिकेटर ऑफ हो जाता है, ठीक है। और उसका बाद एक बार वोल्टेज चेक कर लेता हूँ, क्योंकि ये पिन पर फाइव वोल्ट था, वो five volt up down problem था, ठीक है। तो अभी वोल्टेज दोस्तों देखिए फाइव वोल्ट फोर फाइव वोल्ट लग लगता कि ये थोड़ा सा अप डाउन कर रहा है, तो फाइव वोल्ट मौजूद है। और उसका बाद ये जो कॉयल का पिन पर वोल्टेज मिसिंग था पॉइंट टू वन वोल्ट का आसपास था, तो अभी दोस्तों देखिए यहाँ पर फाइव वोल्ट आ गया, ठीक है। तो उसका बाद एक बार ई एस टी सप्लाई जो अप डाउन प्रॉब्लम था एक बार देख लेता हूँ, ई एस टी सप्लाई है, ठीक है। और यहाँ पर वोल्टेज बहुत अप डाउन प्रॉब्लम था, आप एक बार देख लीजिए। देखिए up down problem 123 volt, ये कंटिन्यू कांस्टेंट हो गया, तो ठीक है। उसका बाद एक बार जो 180 वोल्ट का ये जो लाइन अप डाउन प्रॉब्लम था, ये पिन पर एक बार वोल्टेज चेक करके देख लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये 233 वोल्ट, ठीक है, ये कंटिन्यू ये कांस्टेंट हो गया। तो क्या लगता है एक्चुअली ये इसका ई एस टी ऑन हो गया और एक्चुअली ये लाइन पर 200 और 180 वोल्ट का आसपास होना चाहिए, क्योंकि ये वोल्टेज ज़्यादा क्यों लगता है, क्योंकि मैं एक मॉनिटर ट्यूब का ये कॉइल यूज़ किया है और इसका ऑसिलेशन का बजाय ये वोल्टेज हाई देखा जाता है। और आप एलजी ट्यूब पर लगाएगा और एलजी जो ओरिजिनल कॉयल का कॉयल लगाएगा, ये कॉयल कनेक्शन करेगा तो ये 200 वोल्ट का आसपास हो जाएगा। तो लगता है कि सेट ऑन हो गया है। तब एक बार स्क्रीन आपको दिखाता हूँ। अब देखिए फिलामेंट का इसका जो ग्लो और ज़्यादा हो गया, पहले ये अप डाउन प्रॉब्लम था, ठीक है। और स्क्रीन पर आप फॉलो कीजिए दोस्तों, देखिए इसका लाइट बिल्कुल ओके आ गया। दोस्तों ठीक है, एक बार वीडियो लाइन दे के आपको दिखाता हूँ। मैं वीडियो लाइन दे दिया दोस्तों, देखिए वीडियो आ गया, ठीक है। दोस्तों ये Video Accha lage तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर आप नए हैं तो ये चैनल को Subscribe करके रखिए। और ये वीडियो देखने के बाद आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर फॉलो कीजिए, ठीक है। तो उसका अंदर मैं एक टेलीग्राम ग्रुप लिंक देख के रखा है, वहाँ पर आके आप ज्वाइन हो सकते हो बिल्कुल फ्री में और आपका अपना प्रॉब्लम आप डिस्कस कर सकते हो। वो ग्रुप पर बहुत मेंबर अभी तक ज्वाइन हुआ है, तो आप भी ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है दोस्तों। Thank you video पूरा देखने के लिए।